नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel exam tricky में, जहां पर दोस्तों आज हम बात करेंगे बैच 2021-23 और बैच 2022-24 के फ़र्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स की और बैच 2021-23 के Supplementary Exam की और सेकेंड ईयर रेगुलर एग्ज़ाम की। Supplementary यानी कि जिस बच्चे का किसी भी पेपर में बैक आया है तो इनका एग्ज़ाम कब होगा और सेकेंड ईयर के एग्ज़ाम कब होंगे। दूसरी चीज़ ये है, बैच 2022-24 जिनके फ़र्स्ट ईयर के एग्ज़ाम हैं, चाहे वो हियरिंग इंपेयरमेंट से बच्चा कर रहा हो, चाहे इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंटल डिसेबिलिटी से कर रहा हो, चाहे वो विजुअल इंपेयरमेंट से कर रहा हो, यानी कि अगर आप D.Ed Special Education का कोई भी कोर्स कर रहे हैं तो आपके भैया एग्ज़ाम कब तक होंगे, संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। इसके पहले मैं बोलना चाहूँगा, बताना चाहूँगा, सभी हमारे भाई बहन एक बार वीडियो को सभी मित्रों तक जरूर शेयर कर दीजिएगा और अगर आप चैनल पर नए थे, चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। सबसे पहले हम बात करते हैं बैच 21-23 की, क्योंकि इनका Supplementary का भी एग्ज़ाम होना है और इनके पास समय नहीं है। अगर हम बात कर लें D.Ed Special Education hearing impairment और D.Ed Special Education intellectual and developmental disability, result आप सभी ने अपना देख लिया है, साथ ही साथ VI के स्टूडेंट ने भी अपना रिजल्ट देख लिया है फ़र्स्ट ईयर का, बैच 21-23 के जितने भी हमारे छात्र छात्राएं थी रिजल्ट देख लिया है। संभव सभी का रिजल्ट बहुत अच्छा होगा। और किसी की भी अगर एक पेपर में बैक आई है या दो पेपर में बैक आई है तो उसके लिए फॉर्म है, Supplementary का फॉर्म आपके कॉलेज में भरा जाएगा। आपके कॉलेज से बात कर लीजिए, जो भी फीस हो उनसे पूछ लीजिए और अपना फॉर्म Supplementary का भरवा दीजिए। खास करके IDD और HI का जो फॉर्म है वो इस समय चल रहा है। तो अगर इनके हम Supplementary Exam की बात कर लें तो 15 मई से इनके Supplementary Exam हैं, 15 मई 2023 से। जो भी टाइम टेबल की पीडीएफ आई है वो मैं आपको टेलीग्राम ग्रुप पर शेयर कर दूंगा। Exam Tricky for Special Education Telegram पर आप सर्च कर लेंगे। आठ के का परिवार वहाँ पर जुड़ा हुआ है, तो अगर आप वहाँ पर ज्वाइन नहीं है तो ज्वाइन कर लेंगे। पीडीएफ जो है, चाहे वो HI की हो, मैंने पहले ही शेयर कर दी थी, IDD की भी मैं शेयर कर दूंगा। VI का जैसे भी आएगा मेरे पास, जो कुछ भी आएगा वो भी मैं आपको टेलीग्राम पर ही शेयर कर दूंगा। तो Supplementary Exam जिनका बैक आया है भैया 15 मई से आपके एग्जाम है, फॉर्म के लिए आप अपने कॉलेज से बात कर लीजिए।
अब हम बात करते हैं बैच 2021-23 का सेकेंड ईयर का रेगुलर एग्जाम, यानी कि आपका फ़र्स्ट ईयर हो चुका, बहुत अच्छे नंबरों से आप पास हो गए, अब आपको सेकेंड ईयर का एग्जाम देना है। तो आप लोगों ने दोस्तों एन बी आर का नोटिस पहले भी देखा होगा और मैं फिर से बताना चाहता हूं कि ये जो आपके एग्ज़ाम है ये जाएंगे आपके अगस्त में। सेकेंड ईयर के एग्ज़ाम अगस्त में कोई भी बच्चा हो, HI से अगर आप कर रहे हैं, IDD से अगर आप कर रहे हैं, VI से अगर आप कर रहे हैं, अगर आप dedspecialeducation से कोई भी कोर्स कर रहे हैं तो आप सभी के एग्ज़ाम जो हैं सेकेंड ईयर के जो हैं आपके रेगुलर एग्ज़ाम ये जाएंगे अगस्त महीने में। इधर हम बात कर लें बैच 2022-24 की, ये भी बहुत परेशान है, सर हमारा एग्ज़ाम कब होगा। तो मैं बताना चाहूँगा भैया, देखिए एक साल में एक बार आपका एग्ज़ाम होता है, जो भी एक्सटर्नल एग्ज़ाम होता है, इंटरनल भी एक बार होता है, एक्सटर्नल भी एक बार होता है। तो जो एक्सटर्नल एग्ज़ाम आपका है ये लगभग इनके साथ ही लगने के पूरे चांसेस हैं। 90% से ज़्यादा चांस है कि आपके अगस्त में ही एग्ज़ाम होंगे। जिस हिसाब से नोटिस आया था, जिस हिसाब से सारे सर्कुलर आए थे, मैंने आपको वो सारे सर्कुलर दिखाए भी थे, मगर फिर भी हमारे बहुत से भाई बहन परेशान थे जो बाद में जुड़े। तो मैं बताया, सभी को बताना चाहूँगा कि सभी अगस्त में आपके एग्ज़ाम होंगे। अब हम बात कर लें भैया प्रैक्टिकल की, कि प्रैक्टिकल कब होता है। देखिए प्रैक्टिकल की जो डेट है वो जितने भी संस्थान हैं वहाँ पर अलग-अलग रहती है, और प्रैक्टिकल की डेट जैसे मान लीजिए कि बोल दिया गया आरसीआई के द्वारा कि प्रैक्टिकल कराना है जुलाई में, एग्ज़ाम से पहले प्रैक्टिकल लगभग हो जाते हैं, सारे के सारे लगभग प्रैक्टिकल एग्ज़ाम से पहले हो जाते हैं। मान लीजिए कि डेट दी, दे दी गई 1 से 5 जुलाई के बीच में, वैसे इतनी डेट देते नहीं है, लगभग एक महीने का समय देते हैं, 30 जुलाई हम लोग मान लेते हैं। तो इसके बीच में जो भी डेट होगी वो आपका कॉलेज वहाँ से डेट ले लेगा और उस दिन आपके सामने एग्जामिनर आएगा, आपको सारी अपनी फाइलें कंप्लीट करके ले जानी होंगी और आप लोग बना भी रहे होंगे। अगर HI के स्टूडेंट हैं तो HI की फाइलें बना रहे होंगे, IDD की अलग फाइलें बनती हैं, तो आप लोग बना भी रहे होंगे फाइलें, आपको जाने होंगे, जो भी क्वेश्चंस किए जाएंगे आपको उसकी भी तैयारी करा दी जाएगी। बस दोस्तों अगर आप चैनल पर बने रहेंगे तो सारी जानकारियां आपको मिलती रहेंगी। जैसे फ़र्स्ट ईयर के स्टूडेंट जो भी इक्कीस तेईस के थे सारी जानकारियां उनको दी गई, वैसे ही भैया 22-24 वाले भी अगर आप चैनल पर बने रहेंगे सारी जानकारी आपको यहाँ पर मिलती रहेगी। मिलता हूँ दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। आशा है सभी को चीज़ें समझ में आ गई होंगी। अब क्या करना है, सभी के पास वीडियो को शेयर करना है और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक भी करना है। धन्यवाद दोस्तों, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में कुछ नई जानकारी के साथ। बने रहिएगा आपके अपने चैनल Exam Tricky पर। धन्यवाद।